नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट न्यूज़ सामने आ रही है। हालांकि न्यूज़ आज से लगभग पाँच छः दिन पहले की है, लेकिन इसको लेकर हम लोग कवरेज आज कर रहे हैं because actually जो स्टोरी स्टोरी है इसकी ये थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है, तो हमने इसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश करी है और आपको समझाया जाएगा कि असल में एग्जैक्टली ये न्यूज़ यहाँ पर क्या है। सो रिसेंटली क्या हुआ था कि यूएस कनाडा के बॉर्डर के ऊपर एक एक्चुअली स्मगलिंग का बहुत ही बड़ा कोई केस सामने आया है और इसमें human smuggling का केस सामने आया है जिसमें कि चार भारतीयों की मौत हो चुकी है। ये वाली न्यूज़ लगभग 19-20 जनवरी के आसपास की है। आपके सामने कई सारी न्यूज़ कटिंग्स पेश कर रहा हूं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। Indian missions look into the death of family of four Indians at the US Canada border. ये भी आप देख सकते हैं, एनडीटीवी ने कवर किया। After four Indians freeze to death at US Canada border, S Jaishankar dials the envoys. तो भारतीय सरकार के द्वारा भी यहां पर कुछ कदम लिए जा रहे हैं। आप यहां पे देख सकते हैं Jaishankar spoke to India's ambassador to the USA, जिनका नाम है तरनजीत संधू जी, और उसके बाद इंडिया के जो हाई कमिश्नर कनाडा में है जिनका नाम है अजय बिसारिया, इन दोनों से बातचीत हुई है और उनको बोला भी गया है कि आप यहाँ पे पूरी की पूरी इन्वेस्टिगेशन को सपोर्ट करेंगे और पता लगाएंगे कि एग्जैक्टली यहाँ पर क्या चीज हुई है। ये भी आप देख सकते हैं, four Indians found dead in the blizzard at the Canada US border, Jaishankar asks ambassador to respond. तो ये भी काफी अनफॉर्चुनेट बात है कि असल में जो चार भारतीयों की यहाँ पे मौत हुई है वो वहां की मौसम की वजह से वहां पे मौत हुई है <clears throat> और वहां पर एक फ्रीजिंग ब्लिजर्ड चलता है। आजकल आपको मालूम होगा कि सर्दी बहुत ज़्यादा भीषण चल रही है और जो यूएस कनाडा का बॉर्डर है वहां पर भी आपको बहुत ज़्यादा स्नोफॉल देखने को मिलती है और बहुत दूर दूर तक बड़ी बड़ी फील्ड्स हैं जिसको वो क्रॉस करने की कोशिश कर रहे थे, जहां पर ये पूरी घटना उनके साथ हुई है। ये भी आप देख सकते हैं, ये वाली जो फोटोज यहाँ पे दिखाई गई हैं, as you can very clearly over see over here कि ये पूरा का पूरा एरिया जहां पर केवल आपको दूर दूर तक केवल बर्फ देखने को मिलती है, इस एरिया को, इस सुनसान एरिया को ये लोग रात को क्रॉस करने की कोशिश कर रहे थे। और यहाँ पर as you can see the families believed to be from India among a group found walking for 11 hours in minus 31 degree Fahrenheit conditions. A US man was arrested and charged with trafficking these people. तो यानी कि ये एक यूएस का कोई इंसान है जिसको यहाँ पे गिरफ्तार किया गया है, जो कि असल में इस पूरी की पूरी फैमिली को और इनफैक्ट साथ में कई सारे और लोगों के यहाँ पे ट्रैफिकिंग करवा रहा था। और इसमें आप देख सकते हैं कि जो फैमिली, जो चार लोगों की फैमिली जिनकी यहाँ पे डेथ हुई है, ये ट्राई कर रहे थे क्रॉस करने की, जिसमें से एक जो है लड़का है वो टीनेज है और एक इन्फेंट भी है जिसकी यहाँ पर मृत्यु हुई है। सो बात करेंगे इसी पूरी कहानी के बारे में। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. All right, so as you can see, ये वाला जो आपका एरिया दिखाया गया है, ये वाली स्टेट के अंदर असल में ये लोग क्रॉस करने की कोशिश कर रहे थे। ये वाला जो आपका यहाँ पे लाल रंग की मैं लाइन दिखा रहा हूँ, ये आपका यूएस कनाडा का बॉर्डर है और ये असल में कनाडा से बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश कर रहे थे into United States of America. ये पूरी की पूरी कहानी जनवरी नाइनटीन की है, जब यूएस की जो अथॉरिटीज हैं, मिनेसोटा स्टेट, ये वाली जो आपकी स्टेट यहाँ दिखाई गई है लाल रंग में, इसका नाम है मिनेसोटा। यहाँ पर <clears throat> they came across a group of people who were apparently without proper documentation. तो जब इनको कई सारे यहाँ पे लोग मिले जिनके पास उनके सही दस्तावेज अवेलेबल नहीं थे, उसके बाद इन्होंने क्या किया, कि ये इन्फॉर्मेशन इन्होंने पास ऑन कर दी यूएस वालों ने कैनेडियन अथॉरिटीज की तरफ, और उसके बाद कैनेडियन अथॉरिटीज ने एक सर्च को शुरू कर दिया। उस सर्च में इनको चार बॉडीज मिली, चार लाशें मिली in the Manitoba province on the Canadian side of the border. तो ये वाला जो आपका इस तरफ का प्रोविंस है, ये कनाडा का मैनिटोबा का प्रोविंस है, यहाँ पर इनको चार लोगों की लाश मिली है। और ये चार people, this include a man, a woman, a teenage boy and an infant, जो कि ऐसा माना जा रहा है कि इन चारों की जो मृत्यु हुई है ये वहां की सर्दी की वजह से हुई है। इस पूरे के पूरे केस के कनेक्शन में एक अमेरिकन सिटीजन को अरेस्ट कर लिया गया है in connection with the case on the US side of the border. And साथ ही में seven other Indians are also detained by police in the USA, one of whom is in the hospital from serious weather related injuries. एक यहाँ पे सात और भारतीयों को भी अरेस्ट किया गया है, जिसमें से एक जो है वो फिलहाल हॉस्पिटल में है because उसको वहां के मौसम की वजह से काफी ज्यादा घाव भी देखने को मिले हैं। ये वाला वो यूएस का इंसान है जिसको कि अरेस्ट किया गया है। इनकी आयु 47 ईयर है और इनका नाम है Steve Shand. He has been arrested with human smuggling charge by the US police. और यहां पर <clears throat> जो पूरी की पूरी कंप्लेंट दर्ज करवाई गई है उसमें बताया गया है कि शैंड एक सस्पेक्टेड स्मगलर है of undocumented foreign nationals who was arrested near the US Canada border on January 19th for transporting two Indian nationals who were illegally present in the US. The two Indian nationals, they have also been identified as SP and YP in the complaint. तो ये वाली कहानी है, ये वाली कंप्लेंट है जो कि यूएस के डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के द्वारा यहां पर फाइल करी गई है। और कुछ टाइम के बाद ये वाली खबर सामने आती है कि असल में जो चारों के चारों इंडियन नेशनल्स जिनकी यहां पे मृत्यु हुई थी वो असल में गुजराती बोलते थे, और उसके बाद ये मालूम पड़ा कि वो पूरी की पूरी फैमिली gujarat के ही एक किसी गांव को बिलोंग करती है। इंडियन एक्सप्रेस की आप ये खबर देख सकते हैं, ये वाली खबर तीन चार दिन के बाद सामने आई थी ट्वेंटी थर्ड जनवरी की कनाडा यूएस बॉर्डर पर हुई वाली घटना में family that froze to death was from village in Gujarat. ये वाली खबर ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी को सामने आई थी। Now as I told you कि कुछ, कुछ और लोगों को भी अरेस्ट किया गया है और साथ में फाइव इंडियन नेशनल्स इनको भी अरेस्ट किया गया है जो कि uh, असल में शैंड की अरेस्ट के बिल्कुल आसपास ही इन पांच लोगों को भी अरेस्ट किया गया। ये वाले पांच लोग कौन थे? ये वाले पांच लोग भी उसी एरिया में वॉक कर रहे थे और ये भी असल में बॉर्डर को क्रॉस करने की कोशिश कर रहे थे। इनके पास भी कुछ ऐसी वस्तुएं पाई गई हैं जो कि असल में इनको बिलोंग नहीं करती थी। खैर, इंपॉर्टेंट ये है कि फिलहाल इस पूरे के पूरे केस को लेकर यूएसए क्या कर रही है। ऑब्वियसली केस काफी ज्यादा संगीन है because डायरेक्टली बात हो रही है human smuggling की, और वो भी human smuggling की किन लोगों की जो कि असल में फॉरेन नेशनल्स हैं, यानी कि ऐसे लोग जो कि शायद कनाडा और यूएस दोनों को ही बिलोंग नहीं करते, लेकिन कोई और इंसान है जो कि उनको यूएसए में लाने की कोशिश कर रहा था। ये पूरा का पूरा केस उसको लेकर जुड़ा हुआ है। जो क्रिमिनल कंप्लेंट अगेंस्ट शैंड है उसमें उन्होंने कहा है कि the investigation into the death of the four individuals in Canada is ongoing along with an investigation into a larger human smuggling operation of which Shand is suspected of being a part. यानी कि दो यहाँ पे एक साथ जांच चल रही है। पहले तो ये जो चार लोगों की मृत्यु हुई है इसका वजह क्या है, और दूसरी ये जो पूरा का पूरा human smuggling का ऑपरेशन चल रहा है इसको भी समझने की कोशिश यहां पे यूएस की पुलिस कर रही है। इसके साथ ही में और चीज़ें भी सामने आई हैं कि एग्जैक्टली ये लोग किस तरीके से आए थे। तो एक यहाँ पर एक स्टेटमेंट सामने आया है, एक इंसान जिसको कि इन्होंने पकड़ा था, एक इंडियन नेशनल जिनको कि यूएस पुलिस ने पकड़ा है, उसने यहाँ पे क्या बोला है कि सबसे पहले तो उसने बहुत सारा पैसा दिया कनाडा में एंटर करने के लिए, because under the fraudulently obtained student visa. तो उसके पास यहाँ पे उसने स्टूडेंट वीजा ऑब्टेन किया था, लेकिन वो फ्रॉड तरीके से ऑब्टेन किया गया, तो बहुत सारा पैसा उसने कनाडा जाने के लिए दिया था। लेकिन उसने बोला कि उसका कोई मकसद यहाँ पे कनाडा में स्टडी करने का नहीं था। इनफैक्ट वो उस स्टूडेंट वीजा के माध्यम से केवल कनाडा में एंट्री लेना चाहता था, सो that वो आगे जाकर के अवैध रूप से यूएसए में एंट्री ले सके। और he had cross the border into the USA on foot and he had expected to be picked up by an individual जो कि आगे जाकर के उस इंसान को उसके किसी रिश्तेदार के घर में भेजा था जो कि शिकागो में रहते थे। तो ये पूरी की पूरी ऐसे कहानी बनाई गई थी कि ये मेरी उम्मीद थी कि ऐसा मेरे साथ होगा, लेकिन उस इंसान से ऐसा नहीं हुआ। उसको पुलिस ने फिलहाल जो है गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस इस पूरे के पूरे चीज को लेकर काफी ज्यादा चिंतित है, बिकॉज ऑब्वियसली यहाँ पे कुछ लोगों की डेथ हो चुकी है। जिन लोगों को अरेस्ट किया है उसके चलते पुलिस यहाँ पे जांच कर रही है, बट बिकॉज जिन लोगों की यहाँ पे डेथ हुई है उसको लेकर पुलिस ऑब्वियसली काफी ज्यादा शोक भी मना रही है। यहाँ पर पुलिस की ही एक असिस्टेंट कमिश्नर है जिनका नाम मैकलाची है, इन्होंने कहा है that I know that what I am about to share is going to be difficult for many people to hear. इन्होंने कहा it is an absolute and heart breaking tragedy कि भाई यहां पर हमें ये चार लोगों की इस तरीके से डेथ देखने को मिली है। इन्होंने साथ में ये भी कहा कि please do not listen to anyone who tells you that you they can get you to your destination safely, they can't. और इन्होंने कहा even with the proper clothing, यानी कि अगर आप अच्छे कपड़े भी पहन लेंगे, एक ऐसी जर्नी है, एक ऐसा रास्ता है जो कि यहां पर पॉसिबल ही नहीं है। इस मॉर्निंग में उन्होंने कहा कि इस मॉर्निंग में जो टेम्परेचर है वो माइनस फोर्टी वन डिग्री सेल्सियस चल रहा है, और आप क्या उम्मीद करते हैं कि रात में क्या आप इस रास्ते को पूरा कर पाएंगे? I understand there may be a great need to get to another country, but this is not the way. इन्होंने कहा कि ये आपका सही रास्ता नहीं है, you will be risking your life and the life of the people you care about. तो ये वाली कहानी ऑब्वियसली काफी ज्यादा एम्पैथेटिक स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया है by the assistant commissioner of police जो कि यहाँ पे मैकलाची हैं। तो ये कहानी है जो कि यूएस यहाँ पे कर रही है। नाउ बात यह आती है कि असल में इंडिया इस चीज को लेकर क्या कर रहा है। तो इंडिया के ऑब्वियसली जब ये बात सामने आती है तो इंडिया के जो मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स विदेश मंत्री हैं डॉक्टर एस जयशंकर, इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया, shocked by the report that four Indian nationals including an infant have lost their lives and the Canada US border, have asked our ambassadors in the USA and Canada to urgently respond to the situation. और इसके बाद आप देख सकते हैं <clears throat> कि यूएस के जो एम्बेसडर हैं हमारे तरनजीत सिंह संधू जी, इन्होंने यहाँ पर स्टेटमेंट दिया कि an unfortunate and tragic incident, we are in touch with the US authorities on their ongoing investigation. A consular team from India in Chicago, तो एक टीम है इंडिया इन शिकागो की, is travelling today to Minnesota to coordinate and provide any assistance required. ये वाला ट्वीट 21 जनवरी का है। उसके बाद जो हमारे इंडिया के एम्बेसडर टू द कनाडा है अजय बिसारिया, इन्होंने भी सेम चीज कही, this is a grave tragedy and Indian consular team is travelling today from India in Toronto to Manitoba to coordinate and help, we will work with the Canadian authorities to investigate these disturbing events, right. तो पूरी की पूरी घटना ऑब्वियसली काफी ज्यादा डिस्टर्बिंग है बिकॉज ऑफ मल्टीपल रीजंस। पहली बात तो ये लोग जिन्होंने पैसा दिया वो भी इलीगली क्रॉस करने की कोशिश कर रहे थे, और जो इंसान जो कि यूएसए में अरेस्ट किया गया है, जो कि स्मगलिंग ऑपरेशन का हिस्सा माना जा रहा है, तो वो भी ऑब्वियसली काफ़ी गलत काम कर रहा था। बट सबसे अनफॉर्चुनेट चीज़ यहाँ पे ये है कि इस पूरे के पूरे ऑपरेशन में किसी की डेथ हुई है एंड उसमें एक टीनेज भी था और उसमें एक बच्चा भी इन्वॉल्व था, which makes this event actually much more disturbing than it already is. इस पूरी की पूरी कहानी को इंडिया में भी कवर किया जा रहा है। डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो कि गांधीनगर जिला के हैं, कुलदीप आर्या जी, उन्होंने कहा ये एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट है which we got to know only through the media and there is no official communication yet. In case अगर इस तरह की कम्युनिकेशन कोई आती है एमईए से तो हम लोग जो है उनको यहाँ पे कंप्लीट तरीके से सहयोग करेंगे। <clears throat> उसके बाद इन जो जिन लोगों की मृत्यु हुई है उनको आइडेंटिफिकेशन का यहाँ पे कारोबार चल रहा है, बट क्योंकि उनके डॉक्यूमेंट्स नहीं मिल पा रहे हैं तो ये एक थोड़ा सा डिफिकल्ट टास्क बन चुका है। Officials have said the identification of the victims could take about a week as authorities in US and Canada are investigating the trafficking racket to establish how much they paid and who facilitated the travel from India. तो ऑब्वियसली कोई ना कोई इंसान यहाँ पे इंडिया से भी होगा जो कि इनको हेल्प कर रहा होगा, तो उस चीज को लेकर भी अभी जो है जांच यहाँ पर चल रही है। जिस विलेज को ये लोग बिलोंग करते हैं उस विलेज में भी अथॉरिटीज गई हैं और वहां पर जाकर उन्होंने बोला कि केवल एक फैमिली नहीं बल्कि तीन से चार ऐसी फैमिलीज हैं जो कि असल में मिसिंग पाई गई हैं। And we have sent a mail to the MEA for details and photos of the dead for confirmation. तो अगेन uh, क्योंकि मामला काफ़ी सीरियस है तो असल में अभी तक उन फैमिलीज को प्रॉपरली आइडेंटिफाई नहीं किया गया है और कनाडा की जो अथॉरिटीज़ हैं वो असल में किसी को भी हॉस्पिटल के अंदर भी एंट्री लेने नहीं दे रही हैं, सिंस इसमें human smuggling का पूरा का पूरा केस इन्वॉल्व किया गया है। सो, ये कहानी है and as I told you earlier it's a very very disturbing story and unfortunate तो है ही। हम यही उम्मीद करते हैं कि भारतीय सरकार यहाँ पे पूरी कोशिश करे और पता लगाए कि एग्जैक्टली इस पूरे के पूरे केस के पीछे कौन है और, और यहाँ पर जो इनोसेंट फैमिलीज हैं उनके साथ इस तरह की कोई और दुर्घटना ना हो। दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक और चीज, state police to probe the human trafficking angle in the border deaths, तो ये वाली चीज भी यहाँ पर सामने है। तो ओवरऑल जब तक ये चीज नहीं सॉल्व होती है तब तक I think इसको लेकर पूरी की पूरी कोशिश तीनों देशों के द्वारा करी जानी चाहिए। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि हमारी एनसीईआरटी ज्योग्राफी क्लास सेवन्थ की एमसीक्यू सीरीज चल रही है, जिसको कि हम लोग आज वाइंड अप करने वाले हैं सत्ताईस जनवरी को। एक क्लास चार बजे रखी है मैंने और एक क्लास साढ़े पाँच बजे रखी है। इन दोनों क्लासेस में जुड़ना बिल्कुल ना भूलें। इसका जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिंड कॉमेंट में अवेलेबल करवा दिया जाएगा। इसके अलावा Unacademy रिपब्लिक डे के लिए आपके लिए स्पेशल ऑफर लेकर आई है। अगर आप लोग एक साल का कोई भी कोर्स खरीदते हैं तो उसमें आपको सिक्स मंथ्स का फ्री एक्सटेंशन दिया जाएगा और अगर आप लोग जो है इसमें ANIUPSC कोड इस्तेमाल करेंगे तो आपको मेरी पर्सनल गाइडेंस भी अवेलेबल करवाई जाएगी। You will be added to the WhatsApp group जिसमें आके आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं और ट्वेंटी बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। इसके अलावा आप लोग आइकॉनिक के लिए भी जा सकते हैं जिसमें कि आप लोग ANIUPSC कोड इस्तेमाल करते हुए टेन परसेंट का सीधा डिस्काउंट अवेलेबल करवा सकते हैं। राइट, ये वाले बैचेस आपके लिए शुरू करवा दिए जाएंगे अगर आप लोग ऑनबोर्ड आते हैं तो। On that note, I take your leave. Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.